नमस्कार दोस्तो आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इंडिया वर्सिज उस्ट्रेलिया के बीच होने वाले तीसरे वंडे मैच के ड्रीम 11 टीम और ड्रीम 11 प्रेडिक्शन के बारे में देखो दोस्तो इस सीरीज के अंदर इंडिया की टीम ने ओल्लेडी 2-0 से बढ़त हासिल कर ली है और इंडिया ने ये सीरीज जीत ली है ऐसे में तीसरे वंडे के अंदर इंडिया की टीम सीरीज को 3-0 से जीत के clean sweep करने के लिए उतरने वाली है वही देखो दोस्तो हाई चांस है कि उस्टेलिया की टीम इस मैच के अंदर अपनी full strength के साथ खेलने वाली है क्योंकि वर्ल्ड कप से पहले उनका ये last international match होने वाला है तो ऐसे में उस्टेलिया की टीम अपनी full strength चेक करने वाली है साथ ही देखो दोस्तो इस मैच के अंदर आपको इंडिया की playing 11 के अंदर 4-5 changes देखने को मिल सकते हैं वही उस्टेलिया की playing 11 के अंदर आपको 2-3 changes देखने को मिल सकते हैं तो ऐसे में आप team कैसे बनाए क्या सनेडियो रहेगा जानने के लिए वीडियो को पूरा याद से द लाइक करना बिल्कुल फरी है लाइक करने का एक भी पैसा नहीं लग रहा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लो सब्सक्राइब करोगे तो हम वर्ल्ड कप के अंदर ऐसी है आपको कमाल कमाल की prediction और team वगेरा provide करते रहें और वीडियो को लाइक याद से कर देना दूसर वीडियो के description में link है link पे click करके telegram channel या अच्छे join कर लीजेगा बिल्कुल फरी है कोई पैसा नहीं लग रहा आपको कुछ नपुछ सीखने को ही मिलेगा telegram के उपर base team provide करते हैं आइडिया देखते हैं team कैसे बना सकते हो पीछ का अंदाजा लगा सकते हो तो ऐसे में telegram channel का link वीडियो के description में है और साथ ही देखाया अगर आप हमें whatsapp पे follow करना चाहते हो तो आप whatsapp पे भी हमारे channel को follow कर सकते हो उसका link भी आपको इस वीडियो के description में मिल जा ना तो please like वाला बटन दबा दो तो भाई यू वीडियो की starting कर लेते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं शोराष्टर किर्केट association stadium राजकोर्ट के ground की pitch report क्या रह सकते हैं देख वार इस ground के उपर अब तक तीन ही one day match खेलेगे हैं history के अंदर जिसमें से तीनो के तीनो मैच पहले batting करने वाले team ने जीते हैं और इन तीनो मैचों के अंदर first inning का average score 312 run देखने को मिल हैं अब average score 312 run है तो यानि batsman का दबदबा देखने को मिल सकता है as per in record की basis वही देखो यार हाई ये score है 340 run 6 wicket पे इंडिया का और यहापे lowest score 270 run है 7 wicket पे South Africa का अगर हम यहापे score pattern की बात करें तो 250 से 299 के बीच में एक बार run बने हैं और 300 plus score दो बार बना है इस ground cube अब अगर हम यहाँ से जाए ना तो काफी अत्तक आपको एक batting friendly pitch देखने को मिल सकती है क्योंकि ये चीज़ record कह रहे हैं लेकिन एक चीज़ हमें देखने वाली रहेगी कि हमें final pitch report याद से द अब देखो दोस्तों जो इस ground cube ये तीन मैच खेले गए हैं इन तीनों मैचो का record देख लेते हैं जो last match इस ground cube खेला गया था वो खेला गया था 2020 के अंदर इंडिया और Australia के बीच उस match में इंडिया ने पहले बैटिंग की 340 रन बनाए 6 विकेट पे Australia चेज़ करते वे 304 रन पाई और 36 रनों मैच इंडिया ने जीत लिया और उस match में अगर हम गोलिंग का सनुरियों देखेना तो पहली निंग के अंदर 2 विकेट फास्ट बोलर और 3 विकेट स्पीनर को मिले और दूसरी निंग के अंदर 6 विकेट फास्ट बोलर और 4 विकेट स्पीनर को अगर हम उ अमिय को तीन विकेट मिले, कुलदी प्यादव को दो विकेट मिले और जसपृडी बूमरा को एक विकेट मिला और ये इन्डिय की तरफ से उस मैच के अंदर टोप प्फोमर प्लेयर थे, हाला कि इस सारे प्लेयर खेल सकती हैं इस वाले मैच के अंदर वही उस मैच में अगर हम उस्टेलिय की तरब से बात करें तो स्टीव स्मित ने ठाणवा रन बनाए मानस लबुस चेन ने छालिस रन बनाए और एडम जेंपा को तीन विकेट मिले ये तीन प्लेयर उस्टेलिय की तरब से टोप पफोरमर थे जो आज भी खेल सकते हैं इस मैच के अंदर ये मैच खेला गया था 2020 के अंदर इस ग्राउंड के उपर उससे पहले देखो दोस्तो इस ग्राउंड के उपर मैच खेला गया था फास्ट बोलर और पांच विकेट स्पीनर को मिले और दूसरी इनिंग के अंदर चार विकेट फास्ट बोलर और दो विकेट स्पीनर को मिले उसके बाद उससे पहले एक मैच के लगया था तो पहली इनिंग में 2 विकेट फास्ट बोलर और 1 विकेट स्पिनर को मिला और दूसरी इनिंग में 5 विकेट फास्ट बोलर और 4 विकेट स्पिनर को मिले। अब हमें क्या चीज़े यहां से सीखने को मिलती है। सबसे पहली और मैच तपुन चीज ये देखने को मिली कि तीनो के तीनो मैच जीते हैं पहले बेटिंग करने वाली टीम में तो चेजिंग करना थोड़ा सा मुस्किल हो सकता है दूसरी चीज़ हमें यहां पर यह देखने को मिली कि तीनों मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग के अंदर थोड़े से कम विकेट गिरे हैं as compared to second inning यानि second inning के अंदर विकेट ज़्यादा निकाले हैं बोलर ने और खासकर fast बोलर ने second inning के अंदर ज़्यादा विकेट निकाले हैं इसका एक मतलब यह भी हुआ कि under the light यानि जो बोलर पारपले के अंदर बोलिंग करने आएंगे उनको थोड़ी बहुत movement देखने को मिल सकती और एक चीज यह भी थी कि पहले बैटिंग करने वाले टीम ने high score खड़ा किया था तो पहले बैटिंग करने वाले टीम के batsman का दबदबा देखने को मिला था अब मापको यह चीज थोड़ा से एक short में समझाता हूँ कि match के अंदर हुआ क्या देखो कुछ चीज हैं आपको थोड़ा सा सीखो इन चीजों को कि जिस टीम ने यहाँ पे first batting की ना उस टीम के top order के 3 से 4 clearों ने अच्छा performance दिया around 50 plus run बनाई तीनों मेचों के अंदर यह सीन देखने को मिला उसके बाद उसी टीम की opposite जिस टीम ने पहले बोलिंग की उस टीम का मात्तर एक या दो ही बोलर चले first inning के अंदर जब second inning के अंदर टीम बैटिंग करने आई तो under the light power play के अंदर movement देखने को मिली और यहाँ पे power play क अंदर एक दो विकेट गिरे और उसके बाद spring road ने सामने वाले टीम का काम तमाम कर दिया और ऐसे ही तीनों के तीनों मैच पहले बैटिंग करने वाले टीम जीती अब अगर आप grand league के टीम बना रहे हो तो आप एक आदा सनेरियो यह भी apply कर सकते हो कि जो टीम पहले बैटिं करने आए तो उसके आप middle order के batsman ले लो एक दो एक दो grand league की टीम ऐसे बना सकते हो अब यह scenario मैं आपको इसलिए बताया मेरे वाई हो क्योंकि इंडिया फैवरिट टीम है सबकी लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो ऑस्ट्रेलिया की फिर में थोड़े कम बंदर टीम बनाएंगे तो आप grand league की एक आदे रिसकी टीम ऐसे ओस्ट्रेलिया के फिर में बना सकते हो बाकि हम बाकी हर एक player का record हम आगे देखने वाले और वीडियो को like नहीं किया न तो please like वाला बटन दबा दो और final pitch report टेलिग्राम पे मिलेगी उसको देखने के बाद ही जिसमें से इंडिया की टीम ने 56 मैच जीते हैं और उस्टेलिया ने 82 मैच जीते हैं लेकिन गर आप last के 5-7 सालों की बात करोगी न तो head to head के अंदर दोनों टीमों का neck to neck competition आपको देखने को मिलने वाला है तो match कोई team जीत सकती है अलाकि last के दोनों match इंडिया की टीम जीती टीम तो वो हम सबसे पहले देख लेते हैं जो पहला match था वो खेला गया था मोहाली के ग्राउंड के उपर उस match में उस्टेलिया ने पहले बैटिंग करते हूं 26 रन बनाए 10 विकेट पे इंडिया ने 281 रन बनाके 5 विकेट से match जीत लिया और उस match के अंदर first rank की dream 11 की कुछ ऐसी टीम देखने को मिली थी जिसमें अगर हम टोप 11 प्लेयर की बात करें तो श्टेलिया की तरब से डेविड वोर्नर ने 52 रन बनाए श्टीव सिमित ने 41 रन बनाए जो सिंगलिस ने 45 केमरून गीर ने 31 एडम जेंपा को दो विकेट मिले पैट कमिंग्स ने 1 विकेट ल ने 44 रन बनाए लेकिन शुबमंगिन ये वाला मैच नहीं खेलेंगे रिद्दुराज गाईकवार नहीं कैतर रन बनाए केल राहूल ने 58 रन बनाए सुर्य कुमार यादों ने 50 रन बनाए और मौमज शमी को 5 विकेट मिले और आपको इंडिया की तरफ से केल राहूल शु यहाँ पे विराट को लिए वाला मैच खेलने वाले हैं तो ये दो प्लेर यहाँ पे चेंज हुए हैं इंडिया की तरफ से अब दूसरा वंडे हुआ था इंदोर के ग्राउंड की उपर और इंदोर का ग्राउंड तो फ्लेट ट्रैक होता मैंने आपको वीडियो में बता याथ दूसरे वंडे की वीडियो में और साथ ही वाँपे ये भी तागी बाउंडरी स्मोल थी और वाँपे इंडिया ने पहले बैटिंग करते हुए 399 रन बनाए 5 विकेट पे थोड़ी बहुत बारिश आ गयी थी उस वज़े से उस्टेलिया 27 रन बनाए 10 विकेट पे औ और इंडिया ने 99 रोसे मैच जीत लिया डीलस मैच थर्ण से अगर उस मैच के हम फर्स्ट रैंक की टीम देखे तो कुछ ऐसी टीम देखने को मिली थी जिसके अंदर गरम टोप 11 प्लेर की बात करें तो इंडिया के तरब से शुबमन गिल ने 104 रन बनाए लेकिन शुबमन क इशान केशन यादव शुबमन गिल रविंदर जैजाओर आर अश्विन देखने को मिले थे वहीं अगर हम बात करें ऑस्टेलिया की तरब से तो डेविड वोर्नर ने 53 रन बनाए ते उसके बाद सीन अबट ने एक विकेट लिया चोमन रन बनाए और जो सेजलूड ने ए ये चीज़ कनफर्म है तो ये आपको दोनों मैचों की हैड टो हैड की लास्ट की जो टीम है न ड्रीम मिले होने की वो देखने को मिल रही है और ये दोनों मैच ही बैटिंग फ्रेंड ली पिछ की उपर हुए थे और राजगोट वाला मैच भी हाई चांच है कि पहले बैटिंग करने वाले टीम के बैट्समें ज़्यादा परफॉर्म कर रहे हैं तो ऐसा ही कुछ आप सेनेरियों यहां पर भी लगा सकते हो अब दोस्तों बात कर लेते हैं इंडिया की क्या प्लेंग 11 देखने को मिल सकती है देखो यार प्लेंग 11 आना वो थोड़ी सी इंडि करने आएंगे अब रोईच शर्मा के साथ इशान किशन है ओपनिंग का एक ओप्सन जो ओपनिंग करने आ सकते हैं तीन नमबर पे है विराट को लिए यानि ये तीन प्लेर हमारे पास होगे टोब ओडर की मिल ओडर की बात करें तो स्रेयस ऐयर केल राउल हार्दिक पांड पांचों बोलर हार्दिक पंड़ा देखने को मिल सकता है टीम इंडिया के अंदर लेकिन यहां पे एक प्रोब्लम ये है टीम इंडिया के अंदर इंडिया ऐसा भी कुछ कर सकते हैं कि टीम इंडिया इस मैच के अंदर सूर्य कुमार यादों को विरेश्ट दे सकती है और ऐसे में अश्विन, कुलदीप, मुवमत सिराज, मुवमत शमी और जस्परीद दूमरा में से किनी चार प्लेर को खिला सकती है। और चार बोलर ये हो जाएंगे, पांचवा बोलर जडेजा और छटा बोलिंग उप्सन हार्दिक पांड़ा देखने को मिल सकता है। यहाँ पे एक दो चेंज होगा इंडिया के अंदर, यह कंफर्म है। अगर यादव खेल लेका तो इंडिया की टिम को पूरे की पूरे पांच बोलिंग उप्सन के साथ ही जाना पड़ेगा। लेकिन अगर यादों नहीं खेलता है तो उस केस के अंदर इंडिया को यहाँ पे चार बोलर और एक जड़ेजा पांच ओ बोलर और उसके बाद चाटा बोलर हार्दिक पांड़ा के साथ जा सकती इंडिया की टिम यह आपको हाई चांस है प्लेइंग 11 ने थोड़ा सा चें ने 50 लगाई उसके बाद इशान किशन के गरम बात करें तो 31, 18, 33, 32, 33, 55 सिर्फ लास्ट के पांचे मैचों में एक मैच में खारा रहना बाकि हर एक मैच के अंदर अच्छा परफॉमेंस है और ड्रीम टीम में अपनी जगा बनाई इस प्लेयर में इस प्लेयर का सेलेक्शन भी आपको बहुत कम देखने को मिलेगा और अगर लास्ट मैच की तरह इस प्लेयर से विकेट किपिंग करवाकती न टीम इंडिया तो ग्रेंड लिग का डिफरेंशल प्लेयर है मातर 16, 17% सेलेक्शन विराट कोली देऊगा है और विराट कोली गर आप बेसेंट फॉम की ब गरम बात करें तो लास्ट मैच में 104 रहन थे लेकिन उससे पहले इतने अच्छी फोर्म नहीं थी लेकिन यहां पे इस प्लेयर को फिर से अपने आपको प्रूव करना पड़ेगा 4 या 5 नंबर पे तो परफोमेंस दे सकता है केल राउल के गरम बात करें तो देखार जब से केल राउल ने वापसे किया न तब से एक भी मैच ऐसा नहीं गिया है जिसके अंदर केल राउल ड्रीम टीम के अंदर ना आया हूँ 52 थे लास्ट मैच में उससे पहले 58, 49, 111, 32 हर एक मैच में अच्छा परफोमेंस है और वेसे इंडिया का जो मेन विकेट की परणरो केल राउल है अगर ये विकेट की पिंक करता है तो ये फिर इंपोर्टनेट भी है और वेसे भी कैप्टन सी वाइस कैप्टन सी का भी दा 53 विकेट, 5 रन 1 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, सता सिरिन अगर आप लास्ट के 5 मैचेश की बात करें तो बैटिंग से तो इतना अच्छा पॉन्ट्रिबूशन नहीं है लेकिन बोल्लिंग से ठीक टा कॉन्ट्रिबूट कर रहे है उसके बाद रविंदर वेज़ा last match से पहले थोड़ा flop चल ले ते लेकिन last match में 13 run और 3 wicket थे outshending performance था उसके बाद 3 run 1 wicket, 7 run 1 wicket, 4 run 2 wicket यह इस शाक अप और उस तिलिया सिरीज का record जिले जाग। उसके बाद अश्विन की बात करें अश्विन ने last match में 3 wicket यह थे उससे पहले 1 wicket, उससे पहले 0 wicket, 2 wicket, 3 wicket, 1 wicket, 1 wicket ते अगर अगर इंडिया की टीम second inning के अंदर bowling करती है ना मान लेती है इंडिया टोस जीत के पहले बैटिंग चूझ कर लेती हूँ इंडिया second inning के अंदर bowling करती है ना तो ऐसे में जडेज़ा और अश्विन दोनों ही crucial रह सकते हैं क्योंकि second inning के अंदर यह दोनों प्लेयर wicket निकाल सकते हैं उसके बाद जस्परीद बुमरा राइट आम फास्ट मेडियम पेसर देर अगर बुमरा को drop करना बहुत रिसकी चीज़ होता है तो हमें टीमों में रखना पड़ेगा और लास्ट के पांच से मेच देखोगे तो एक मेच को छोड़ दो हर मैच के अंदर इस प्लेयर ने wicket निकाले मुवम्मद सीराज की बात करें सीराज भी काफी अच्छे टच में अगर आप लास्ट के पांच से मेच की बात करें तो एक मैच तो यादो ने अब तक दो मैच के लें इस सिरीज के अंदर दोनों में 71 और 50 रन बनाएं। दोनों मैचों के अंदर ड्रेम टीम में आया है ये प्लेर अगर खेलेगा तो जी एल के अंदर मोका दिया जा सकता है क्योंकि 40-50 प्रसेंट ये आपको सेलेक्शन देखने को मिलेगा। कुल्दीप यादो अगर खेलता तो इंपोर्टेंट है बाके मेरे साफ साथ कुल्दीप यादो को इस मेच में नहीं मोका देना चाहिए कुई कुल्दीप यादो ने ओल्डेडी प्रूफ कर दिया इस ये कमाल का बोलर है ऐसे में अश्वीन अक्सर प्रटेल अब रूल ड कर लेता है काम चला लेता है तो साइध याँ पर कुल्दीप यादो की जगा इश्वीन को मोका दिया जाएगा लेकि तर कुल्दीप खेलता है न तो हमें टीम ही रखना पड़े उसके बाद वोसिंग्टन संदर को अभी तक मोका नहीं मिला है इस में चे मोका मिलेगा नही को ठीक है यानि एक डो तीन चार प्लिरों का ठीक है उसके बाद हर्दिक पंड्डै भी सेफ है जड़ेजा भी सेफ हैप पुपार बिसेफ है शिराज भी शही और शम्मी ठाब से सारी प्लेर यह आम पर सेफ नेकल के याँ को रहेकर अगर आगर अगर आप्ट ग्रैंड ल ओल्ड राउंडर ना उन में से किसी दो को लेने कोशिस करो और इंडिया के 7-8 प्ले ले लो इंडिया अगर पहले बैटिंग कर दिया तो ग्रेंड लीक की एक टीम ऐसे बना सकते हैं बागी फाइनल टीम दो आपको टेलिग्राम पे दे दूँगा मैंने आपको रिकोर्ड बता है सारे प्ले लो अब देखो दोस्तों गरम ऑस्टेलिया की तरब से बात करेंगा तो अगर ऑस्टेलिया की टीम मेरे हिसाब से इस मैच के अंदर अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ चाहिए क्योंकि वर्ल्ड कप से पहले उनका यह लास्ट वंडे मैच है उसके बाद एक दो वार्म अप मैच खेलने हैं वार्म अप मैच में वैसे ही आप इतना पर वंडे के तरिके दे नहीं कहल सकते क्यों वार्म अप मैच में तो कोई भी कभी बैटिंग करने आ सकता है तो ऐसे में उस तिलिया को अपनी फुल स्टेंथ के साथ खेलना चाहिए और ऐसे में हाई चांसेट डेविड वोर्नर और मिचल मार्श ओपनर तीन नमबर पर स्टीव सिमित ये तीन प्लेयरों के टोप ओडर रहे हैं अब चार नमबर पर माननस लबूश चेन या फिर चार पर इनकी तरब से आपको कैमरून गरीन देखने को मिल सकते हैं उसके बाद मैक्सवेल भी खेल सकते हैं उसके बाद मिडलोडर के अंदर एलेक्स कैरी मार्कस टोनियस पैट कमिंग्स तक बैटिंग कर लेते हैं और बोलिंग की बात करें तो एडम जेंपा जोस लेट्स कमिंग्स तीन बोलर ये चोथा बोलर मिचल स्टाक और सेन अभी एक पाचवा बोलर मार्क कर्स टोनियस छाटा बोलर केमरोन गीन खीलता तो केमरून गीन और साथा बोलर लबुश्चेन साइद इनकी वल्ड कप की स्क्वाइड के अंदर है या नहीं मेरे को देखना पड़ेगा अगर मानने से लबुश्चेन वल्ड कप की स्क्वाइड के अंदर अगर इनका नहीं है ना तो साइद यहां पे हो सकता है इनकी टीम यहां पे कैमरून ग्रीन को चार नमबरें बेज़ के, 5 पे LX केरी, 6 पे Maxwell, 7 पे Marcus Toney's को भी भीज़ सकती है, ये उपर नीचे कर सकती है, पूरी पॉपर मल्ड कप वाली स्क्वेर साइट खेलनी चाहिए यहाँ पर, अब इनके प्लेरों का भी रिकोर्ड देख लेते हैं, डेविड वोर्नर के गर हम बात करें डेविड वोर्नर काप अच्छी फों में चल रहे हैं, कहने की जूरत नहीं, इंडिया किलाप लास्ट के दोनों मैचों के अंदर अच्छा पॉपमेस दिया है इस प्लेर ने, और दोनों मैचों में ड्रीम टीम में भी आया है ये प्लेर, मिचल मार्स देख लास्ट वाला म मैच के अंदर 41 रन भी बनाए थे, और अगर स्टीव सिमित ने इस ग्राउंड के उपर भी एक मैच के अंदर ठानवर रन बनाए वे हैं, उसके बाद मैक्सवेल अगर केलता है, तो बैटिंग बोलिंग दोनों कर सकता है, बैटिंग फ्रैंडली ट्रेक होता है, तो ये प् मैच में 29 रन बनाए थे, उससे पहले 18, 10, 17, 25 बैटिंग इतना को अंट्रिब्यूट नहीं, लेकिन विकेट अल्मोस हर मैच में एक दोदो निकाला है, एलेक्स के लिए देखर कमाल का प्लेर है, लास्ट मैच में 14 रन बनाए थे, उससे पहले 2, उससे पहले 9, 12, 6 रन, प्लेर है, बैटिंग बोलिंग दोनों कर सकता है, एडम जेमपा लेक ब्रेक स्पीनर अगर चेजिंग करती हो इस्टेलिया की टीम, तो सेकर इनिंग में थोड़ा कुरिशन निकल किया सकता है, हैजल वूड ने लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, और 24 रन भी बनाए उसके बाद सीन अबेट ने लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, और चोम मंदन बनाए थे, इसको फिर से मोका मिल सकता है, जो सिंगलिस लास्ट मैच में छेरन बना पाई थे, लेकिन उससे पहले बाले मैच में पंतारीस रन बनाए थे, और मानने से लभुशे ने दोन तनवीर संगा को मोका दे सकती, आप सारे प्लेरो का रिकोर्ड देख सकती, मैंने सारे प्लेरो का रिकोर्ड यहां पे लिखा है, हो सकता है यहां पे इनकी टीम यहां पे माननस लभुशेन को बार बिटा के चार नमबर पे जोस इंगलिस को मोका दे दे, हो सकता है यहां प इविड वोर्नर मिचल मार्स टिम स्मित और चोत्था प्लेर हो गया माननस लबुश चेंड और पांच वपलेर हाई चांस है केमरोन की इन पांच में से किनी तीन या चार प्लेर को ले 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 ला एक ग्रेंड लिग की टेम उसके बाद ऑस्टिलिया जब सेक्रिंड निंग मे एक ही टीम बनाना मैं आपको बार-बार बता चुका हूँ कि एक टाइप से आप इन मैचों को इतना सीरियसली मतलो क्योंकि टीम खुद सीरियस होके नहीं खेल रही है क्योंकि वर्ल्ड कप से पहले थोड़ा तयारी ब्यारी करने के लिए मैचिज हो रहे हैं तो इन मैचों प्लेंट प्लेंग के लिए उन आप पहता होगी कोन कब बोलिंग करने आएगा वो भी आपको सब कुछ बता दिया जाए क्योंकि 15 मेंबर के स्क्वेडर ना 15 में से 11 तो खेल नहीं है चार बार बैटने और 5 एचा बोलिंग और टीम के लिए तो हर एक चीज़ आपको डिट अब प्लेंग लिए और इंडिया के सारे प्लेंग रिकोर्ड बता दिया है अलागि मैं आप पर उस्टेलिया की प्लेंग 11 से अभी भी शोर नहीं हो कि यह प्लेंग लिए उसके और मानस लबूस चेंज हो सकता चार नंबर पर ग्रीन और मैक्सवेल में से कोई एक खेल सकत अब देखो दोस्तों टीम की बात कर लेते हैं सबसे पहले मैंने एक सेफ सी टीम बनाई है विगट गीपर के अंदर राउल को लिए बैटिंग के अंदर रोई चर्मा विराट कोली डेविड वोनर और स्टी सिमित को लिए और राउंडर में अर्दिक मांड़ा और यह कुछ उप्सन आप इनमें से ले सकते हूं अलाकि यह टीम मैंने बनाई है बिल्कुल भेड़ चाल वाले टीम क्योंकि हर एक बंदा यह टीम बनाएगा और यह टीम एक आपको सेफ टीम देना बहुत जुरूरी है क्योंकि सेफ टीम मैक्सिमम बंदे स्मोल लिग के और श्टीव सिमित यह दोनों बिल्कुल सेफ उप्सन है रोई चर्मा थोड़ा सा रिस्की उप्सन है और रोई चर्मा के साथ अगर दूसरा रिस्की उप्सन दोनना चाओ तो यहाँ पे रावल निकल के आ सकते हैं अब मैं आपको एक ग्रेंड लिग की टीम दिखाता हू यह टीम मैंने लगाई है अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करे उस सनेरियों के अंदर यहाँ पे मैंने विकट कीपर मिलिया है लोगेस राउल और इशान किशन को बैटिंग मिलिया है रोई चर्मा विराट कोली श्टीव सिमित और माननस लभुष चेन को उसके लग से एक एक्ष्ट्रा सपीनर कुल्दी प्यादाव और आर अश्विन मेंसे जो भी खेले उसको मोगा दे दू और चाओ तो इशान किशन की जगया हार्दिक मांडिया को मोगा दे सकते कप्तान यहाँ पे मैंने बनाया स्टीव सिमित को वाइस कप्तान बनाया विराट क दोने को यह है ग्रेंड लीक की टीम नंबर वन जो इंडिया के शिर में मैंने बनाई है यहाँ पे पोसिबल चैंज फिर से बता देता हूँ अगर आप यहाँ पे इनके किसी बोलर पे रिस्क लो तो इंडिया के एक एक्ष्टा बोलर एड कर सकते हो कुल्दी पियादाव और अश्विन जो भी स्पीनर खेले वो इशान किशन पे रिस्क लो तो हार्दिक पांडिया एड कर सकते हो या मौमद शमी को भी एड कर सकते हो आपके अपनी चोईस रहने वाले अब देखो दोस्तों ऐस्टेलिया की टीम सिरीज आर चुकी है तो कोई भी बंदा ऐस्टे की पर मिलिया है एलेक्स करी को बैटिंग मिलिया है डेविड वोरनर स्टीव स्मिथ रेस एयर और विराट कोली को ओल्ड राउंडर में मारक अस्टोनियस को लिया है और बोलिंग में मिचल स्टार्क पैट कमिंग्स एडम जेंपा जोस हैजल वूड और आर अश्विन को ल करते हैं है की जिगह हो सकता हारदिक पंड्य को मुखा दे और यहां पे एक अश्विन को ना ले ना छाओ रख कुल्दीन आद आउ कே ले 5 को मुखा के लिए भी चिम को मुखा कर सकते हैं एक पर स्ट North प्लेयर बता देता हूं जिसका नाम है Mitchell Mars यहाँ पर आप Mitchell Mars को ले सकते हैं Mitchell Mars को आप वैसे भी ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पर मैंने ना कोई भी इंडिया का Power Play का बोलर नहीं लिया है मैंने सिर्फ एक Ashwin Ashwin को लिया है इंडिया की तरफ से मैच यह तोड़ा रिसकी मैच है वालड कप स्टार्ट उड़ा वल्ल कप खेंदर जैसे अगर मान लेते हैं आप एक सिनरियों मान के चलो कि निदर लेंड और पाकिस्तान कोई मैच है तो शाहिन अफरीदी का फिक्स है कि एक या दो विक्ट तो दो विक्ट तो पक के निकालेगा है रिस राउफ का फिक्स है ऐसे दो तीम प्लेयर फिक्स निकल क्या जाएंगे बैट्समन में बाबाराजम दिसे प्लेयर का फिक्स है आप इनमें कमी इन्वेस्ट किजिए और फिर से कहूंगा बहुत सारे मैच है वर्ल्ड कप के 48 मैच आपके लिए अच्छे मैच है उनमें से कम से कम 30 मैच तो ऐसे है जो one-sided हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं हर कोई मैच हर कोई बंदा प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छे लेगे तो लाइक कर दीजियो चैनल को सब्सक्राइब करना नाम बोले देनने वाँ